मतदान के बाद अप्रत्याशी पूरे रिलेक्स होकर 11 दिसंबर यानि रिजल्ट के दिन का इंतजार कर रहे हैं इसी कड़ी में नीम का थाना से कॉंगर्स प्रत्याशी सुरेश मोदी भी अपने गाउं में जाकर लोगों से मुलाकात की और उसके बाद बाजरे की रोटी और चार्च के साथ थोड़ा रिलेक्स मूर में नज़र आए साथ इन्होंने कहा कि चुनावी भागदौर के बाद आज रिलेक्स मिला है कर दो बाद रिलेक्स मिला है